Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC ने MCC का शेड्यूल तो पहले जारी कर दिया था, लेकिन अभी MCC के साथ साथ स्टेट का भी शेड्यूल जारी कर दिया है। यानी कि सभी स्टेट्स इस शेड्यूल के मुताबिक अपने Counseling कंडक्ट करेंगे। सभी स्टेट अपने अपने स्टेट की Counseling इस शेड्यूल के मुताबिक ही कंडक्ट करेंगे। और जो सेशन की स्टार्टिंग डेट है वो फर्स्ट अक्टूबर 2024 रहेगी। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसका शेड्यूल। हम all india quota के साथ साथ हम स्टेट का भी यहाँ शेड्यूल देखेंगे जो MCC ने जारी किया है। तो सबसे पहले first round का शेड्यूल, तो first round का शेड्यूल ऑल इंडिया का 14 से लेके 23 अगस्त 24 तक है, यानी कि 23 अगस्त को रिजल्ट आ जाएगा ऑल इंडिया का। और 30 से 31 अगस्त तक MCC जितने भी कैंडिडेट ज्वाइन हुए हैं उनका डाटा शेयर कर देगा। अभी स्टेट Counseling का जो first round Counseling है वो 21 अगस्त से लेके 29 अगस्त तक है, यानी कि 29 अगस्त तक सभी स्टेट का रिजल्ट कंप्लीट हो जाएगा। और इसके बाद में जो सीट शेयरिंग रहेगी वो रहेगी 6 से 7 सितंबर 24 तक। अब इसमें जो लास्ट डेट ऑफ ज्वाइनिंग रहेगी वो 29 अगस्त 24 all india quota की रहेगी और इसमें जो स्टेट की लास्ट डेट ज्वाइनिंग रहेगी वो फिफ्थ ऑफ सितंबर 24 रहेगी। इसके बाद इसी प्रकार से second राउंड Counseling जो ऑल इंडिया की होगी वो फिफ्थ सितंबर से थर्टीन सितंबर तक होगी और इसमें स्टेट की जो Counseling रहेगी वो 11 सितंबर 24 से लेके 20 सितंबर 24 तक होगी। इसमें 20 सितंबर तक सभी स्टेट्स का रिजल्ट कंप्लीट हो जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा इसमें। इसके बाद जो रिपोर्टिंग रहेगी, लास्ट डेट ज्वाइनिंग रहेगी वो ऑल इंडिया की second राउंड की 20 सितंबर रहेगी और स्टेट की 26 सितंबर रहेगी इसमें। अब राउंड थ्री जो ऑल इंडिया का रहेगा वो 26 से फिफ्थ अक्टूबर 24 तक रहेगा और स्टेट Counseling का जो थर्ड राउंड रहेगा वो थर्ड अक्टूबर से ट्वेल्थ अक्टूबर 24 रहेगा, यानी कि ट्वेल्थ अक्टूबर तक हर एक स्टेट का रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ पर थर्ड राउंड की लास्ट डेट ज्वाइनिंग रहेगी ऑल इंडिया की यानी MCC की वो ट्वेल्थ अक्टूबर 24 रहेगी और स्टेट की लास्ट डेट ऑफ ज्वाइनिंग रहेगी एटीन्थ अक्टूबर 24 रहेगी। ऐसे ही stray vacancy round की बात करें तो ऑल इंडिया यानी MCC की 16 से लेके 23 तक ये Counseling रहेगी और स्टेट की 21 अक्टूबर से लेके 25 अक्टूबर 24 तक रहेगी, यानी कि 25 अक्टूबर तक सभी स्टेट का stray vacancy round का रिजल्ट आ जाएगा। लास्ट डेट ज्वाइनिंग 30 अक्टूबर 24 MCC की भी रहेगी और सभी स्टेट की भी रहेगी। इसके बाद में जो इस बार एकेडमिक सेशन स्टार्ट होना है वो फर्स्ट अक्टूबर 24 से स्टार्ट हो जाएगा।
अभी बात करें इसमें आगे इन्होंने दिया है नोटिस, सभी कॉलेजेस को कहा है कि जो हॉलीडे रहेगा, सैटरडे संडे रहेगा, उनको भी वर्किंग डे में काउंट किया जाए, यानी कि Counselling के दौरान सैटरडे संडे को जो रिपोर्टिंग होगी वो यथावत चालू रहे। तो इस प्रकार से ये स्टेट का शेड्यूल है। MCC का शेड्यूल पहले आ चुका है, स्टेट इसी के अकॉर्डिंग Counseling कंडक्ट करवाएँगे। हालाँकि इसमें कुछ कुछ स्टेट की अभी भी थोड़ी सी Counselling शेड्यूल इससे मैच नहीं खा रहा है। जैसे इस स्टेट का, इस बार देखें कर्नाटका स्टेट का, तो कर्नाटका स्टेट का first round ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त से आ रहा है, ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त को आ रहा है, जबकि स्टेट का जो first round है वो 29 अगस्त तक आना चाहिए, क्योंकि पहले MCC का राउंड होता है, MCC का रिजल्ट आता है, उसके बाद ही स्टेट का रिजल्ट आता है। पिछले साल की बात करें तो बिहार स्टेट ने भी इस शेड्यूल के मुताबिक Counselling नहीं करवाई थी, उनका Counselling शेड्यूल काफी लेट हो गया था। तो मैं सोचता हूं कि अगर स्टेट इस Counselling शेड्यूल के अकॉर्डिंग Counselling करवाते हैं तो स्टूडेंट को कोई नुकसान नहीं होगा, नहीं तो स्टूडेंट को इसमें काफी लॉस होता है अगर टाइम के मुताबिक स्टेट की भी Counselling नहीं हो पाती है, क्योंकि MCC का और स्टेट का दोनों का यहाँ मेल जोल बहुत ही जरूरी है, तभी ये Counselling सही तरीके से कंडक्ट हो पाएगी। सभी स्टेट्स को इसी शेड्यूल के मुताबिक Counselling कंडक्ट करवानी चाहिए, इससे स्टूडेंट को कोई नुकसान नहीं होगा शेड्यूल के मुताबिक होने से। बाकी अपडेट्स के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।